कल आप देखिए जीरो आवर के अंदर करीबन छह भाजपा के विधायक बोले और कांग्रेस का एक ही विधायक बोला। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं अपने लोगों को ही अपनी चाटुकारिता ही करवाना, अपने ही वाहवाही लूटने का कोई फायदा नहीं है। ऐसा क्यों होता है कि IIT के पेपर या HPSC के पेपर, वो पेपर लीक क्यों नहीं होते हैं, और ये पेपर ऐसा क्यों होता है जो थर्ड और फोर्थ ग्रेड के हैं ये हर बार लीक हो जाते हैं? तो कहीं ना कहीं सरकार की मंशा ये है कि युवाओं को रोजगार ना मिले। पहले उड़ता पंजाब कहा जाता था, आज उड़ता Haryana हो गया है।
पंजाब केसरी में आप सबका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर धरनी। विधायक चिरंजीव राव कांग्रेस से हैं, हमारे साथ मौजूद हैं, चर्चा करेंगे विधानसभा सेशन में जो गतिविधियां रही उस पर इनकी क्या राय है। तीन दिन का विधानसभा सत्र, क्या राय है आपकी?
देखिए, मैंने पहली बार ऐसा देखा है कि एक विधानसभा सत्र पूरा खत्म हो गया है पर ज़्यादातर विधायक अपनी बात तक नहीं रख पाए। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं सरकार की मंशा ये है कि वो चाहती नहीं कि लोग अपनी बात जो इतनी आ, लोगों के द्वारा चुन के यहाँ पर आते हैं, अपने मुद्दे यहाँ पर रखे। अब मैं अपना ही लूँ, इतने अनेकों हमारे मुद्दे होते हैं, चाहे भ्रष्टाचार का मुद्दा हो, बेरोजगारी एक मुद्दा है। आप देखिए आज लोगों के पास रोजगार नहीं है, महंगाई है, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ चुके हैं। तो इन सब चीज़ों को एक विधायक यहाँ पर रखना चाहता है, पर एक जो समय है तीन दिन का रखा, उसके अंदर भी इनकी कोशिश ये रही जितना हो सके समय को बर्बाद किया जाए। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं इस समय को भी बढ़ाना चाहिए और हमारे जो मुद्दे हैं हमको खुल के रख पाएँ, ऐसी मेरे को लगता है।
जीरो आवर की शुरुआत पहली बार की गई स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता के द्वारा, उसके बारे में आपकी टिप्पणी क्या है?
देखिए, एक अच्छा फैसला उन्होंने करा कि जीरो आवर किया, पर कल आप देखिए जीरो आवर के अंदर करीबन छह भाजपा के विधायक बोले और कांग्रेस का एक ही विधायक बोला। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं अपने लोगों को ही अपनी चाटुकारिता ही करवाना, अपने ही वाहवाही लूटने का कोई फायदा नहीं है। आज Haryana जो प्रदेश है वो एक बहुत बुरे दौर से गुजर रहा है। आज का नौजवान जो है वो पूरी तरह से बेरोजगार है। जैसे कि मैंने बताया, भ्रष्टाचार का बोलबाला है हर जगह, जल भराव की समस्या पूरे प्रदेश के अंदर रही, आज रोडों की खस्ता हालत है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि सरकार को सच्चाई की ओर देखना चाहिए। आज कितने महीने हो गए हमारे जो किसान भाई हैं वो सड़कों के ऊपर बैठे हुए हैं, उनकी कोई बात सुनने वाला नहीं है। तो कहीं ना कहीं प्रदेश के अंदर एक अराजकता का माहौल बन चुका है और फिर भी सरकार सोई हुई है। अपनी खुद की झूठी लोकप्रियता लेने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि आने वाले समय के अंदर जब चुनाव के अंदर जाएंगे, आज इनको अपनी विधानसभाओं में घुसने नहीं दिया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं इनको सच्चाई पता है कि आने वाला जो समय है, आ, मुझे लगता है कहीं ना कहीं भाजपा का नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा।
नकल को लेकर सरकार ने कानून पर मोहर लगाने का काम किया है, इस पर आपकी टिप्पणी क्या है?
देखिए, करीबन तीस इनके पेपर लीक हो चुके हैं और मैं तो आज ये मामला वहां पर उठाऊंगा अभी सदन के अंदर कि ऐसा क्यों होता है कि IIT के पेपर या HPSC के पेपर, वो पेपर लीक क्यों नहीं होते हैं, और ये पेपर ऐसा क्यों होता है जो थर्ड और फोर्थ ग्रेड के हैं ये हर बार लीक हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं सरकार की मंशा ये है कि युवाओं को रोजगार ना मिले।
अगर बात की जाए दक्षिण Haryana की, कैप्टन अजय यादव आपके पिताश्री, एक बड़ा चेहरा, बड़ा कद राजनीति में आज भी है। दक्षिण Haryana के लोगों को विशेषकर आपसे बहुत उम्मीदें हैं। ऐसे कौन से मुद्दे हैं दक्षिण Haryana के जो आपने सदन पटल पर रखे हैं?
देखिए, सबसे बड़ा जो मुद्दा है इस इलाके को एक जो झुंझुना दिया गया, सात साल हो गए हैं ये कहते हुए कि रेवाड़ी के अंदर एम्स बन जाएगा, पर आज तक वो एम्स नहीं बन पाया। उसका मुद्दा मैंने बार बार सदन के अंदर उठाया है। नहरी पानी जो हमारा है वो हमें समान बंटवारा आज तक नहीं हो पाया है। पहले पंद्रह दिन नहर आया करती थी हमारे इलाके के अंदर, जो कि एक डार्क जोन के अंदर है, और उसके बावजूद आज हमारे यहाँ नहर नहीं आती है। खस्ता हालत है रोडों की, जल प्रवाह पूरे शहर के अंदर रहता है। मैंने तो आज भी मेरा सवाल लगा हुआ था कि मुख्यमंत्री जी ने स्वयं पिछले बजट के अंदर ये बात कही कि रेवाड़ी के अंदर स्ट्रॉन्ग ड्रेनेज सिस्टम डल चुका है, और आज जब मैंने सवाल किया कि भी क्या कारण है अगर आपने ये डाल दिया है तो पूरे शहर के अंदर पानी से भरा रहता है, उनके पास कोई जवाब नहीं था। दोनों जो उन्होंने जवाब दिए ए और बी, वो दोनों मैच नहीं होते थे, तो कहीं ना कहीं उन सवालों से भी बचते ही नजर आए।
पर आपके इस सवाल के ऊपर स्पीकर साहब ने मंत्री जी पर एक प्रश्न चिन्ह तो लगाया, उन्होंने भी उनको समझाया कि जो चीज़ें आप कह रहे हो रीज्वाइनिंग में वो पहले भी कही जा सकती थी।
मैं आपसे वही तो कहना चाह रहा हूं, मैंने मंत्री जी को कहा भी कि जिस अधिकारी ने आपका जवाब बनाया है उनको आपको फटकार लगानी चाहिए कि उनकी फजीयत उनकी वजह से हुई। दूसरी बात, मैंने जो सवाल उठाया, धारवाड़ा के अंदर जो गंदा पानी आता है, आज हमारे हाउसिंग बोर्ड के लोग और सेक्टर के लोग जो बहुत बुरी जिंदगी जी रहे हैं, सरकार ने पिछले सत्र के अंदर ये कहा था कि तीन महीने के अंदर हम उसको सुलझा लिया जाएगा, पर छह महीने बीत चुके हैं, अभी तक इनके पास उसका काम भी शुरू नहीं हुआ है। मैंने आज सदन के पटल पे फिर इनको याद दिलाया कि तीन महीने तो हो ही चुके हैं, सात महीने हो गए हैं, आज उसके ऊपर कोई काम नहीं हो पाया। मुख्यमंत्री जी पिछले दिनों में रेवाड़ी आए थे, तब उन्होंने ये कहा कि भी 148 करोड़ की एक परियोजना जो है वो राजस्थान सरकार कर रही है, पर आप बताइए दो साल और इस तरह ही निकल जाएंगे अगर एसटीपी नहीं बनेगा तो कब तक वो लोग उसी तरह की परेशानी के अंदर रहेंगे। उन लोगों को सड़कों पे आना पड़ा, ट्रैफिक जैम करना पड़ा, फिर उनको उससे राहत मिली, पर कब तक लोग इसी तरह पर घुटते रहेंगे, मरते रहेंगे। मुझे लगता है कहीं ना कहीं सरकार को ध्यान देने की जरूरत है कि जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको इम्प्रूवमेंट करने की जरूरत है। आप देखिए हमारे जो स्ट्रॉन्ग ड्रेनेज का सिस्टम जो है वो पूरे Haryana के अंदर खराब क्यों है? क्योंकि कहीं पीडब्ल्यूडी का काम है, कहीं पब्लिक हेल्थ का काम है। मुझे लगता है सारा जो काम है वो एमसी लिमिट के अंदर डालकर एक अधिकारी की उस पर ड्यूटी लगाई जाए जो उसके ऊपर पूरी तरह से नियंत्रण उसका हो।
नशा Haryana के लिए चुनौती है, सरकार भी चिंतित है, युवा वर्ग नशे की चपेट में आ रहा है, आप क्या कहेंगे?
देखिए, पहले उड़ता पंजाब कहा जाता था, आज उड़ता Haryana हो गया है। आ, खासकर जो पंजाब के साथ लगता हुआ था, सिरसा था, हिसार था, वहाँ तो नशे का कारोबार था ही। आज छोटे-छोटे शहरों के अंदर, कस्बों के अंदर भी नशा फैल गया है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि सरकार को ड्रग डी एडिक्शन सेंटर्स बनाने चाहिए, जहां पर लोगों को प्रोत्साहन किया जाए, बच्चों को इस नशे से दूर किया जाए। आज बच्चे नशे की तरफ जा क्यों रहे हैं उसको भी हमें समझने की जरूरत है। आज लोगों के पास, बच्चों के पास रोजगार नहीं है। सीएमआई का भी डाटा है कि Haryana नंबर वन है बेरोजगारी के अंदर। जो प्रदेश बेरोजगार रहेगा, जहां पर रोजगार नहीं रहेगा, वो बच्चे कहाँ जाएंगे? ये कहते हैं ना एक empty mind is a devil's workshop. तो एम्प्टी माइंड अगर रहेगा तो कहीं ना कहीं वो गलत राहों पर चलेगा। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं इसकी तरफ ध्यान देने की सरकार को जरूरत है कि बेरोजगारी क्यों इतनी ज्यादा प्रदेश के अंदर बढ़ रही है। पिछले दिनों में ये पिचहत्तर परसेंट का ये लॉ लेके आए थे, जिसमें इन्होंने कहा था कि स्थानीय बच्चों को ही नौकरी मिलेगी। आप बताइए, उनके ऊपर अभी तक वो लागू नहीं हो पाया, स्थानीय बच्चों को आज भी नौकरी नहीं मिल पा रही है। तो इनकी करनी और कथनी में बहुत ज्यादा फर्क है।
धन्यवाद। तो ये हैं चिरंजीव राव, इनका कहना है कि खाली दिमाग शैतानी का घर, क्योंकि बेरोजगारी बढ़ रही है इसलिए नशे की तरफ यूथ डाइवर्ट हो रहा है। मुद्दों की बात करें तो इनका कहना है कि विधानसभा का सत्र तीन दिन का पर्याप्त नहीं है, इसकी अवधि लंबी होनी चाहिए। जीरो आवर शुरू करने की ये सराहना कर रहे हैं। युवा विधायक हैं, यूथ की समस्याएं ये विशेष रूप से उठाने के लिए हमेशा जागरूक रहते हैं। कैमरामैन संजय सिंह के साथ चंद्रशेखर धरनी, पंजाब केसरी टीवी, Chandigarh.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।